सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरों को साजा किया गया है जिनमें ये सिक्का दिखाई देता है जैसा कि अब देख सकते हैं इस सिक्के की एक तरफ साल 1818 का जिकर है और इस्ट इंडिया कमपनी लिखा हुआ है दूसरी तरफ हिंदू देवता की छवी है जिसके नीचे श्री राम दर्बार लिखा हुआ है जैसा कि देखा जा सकता है सिक्के पर लिखा है कि इसका मूलिय दो आना है दावा ये है कि इस सिक्के को इस्ट इंडिया कमपनी द्वारा जारी किया गया था इन तस्वीरों को तमिल संदेश के साथ भी सोशल मीडिया पर साजा किया गया है क्यूंकि इस सिख्ये पर साल 1818 लिखा हुआ है हम इस्ट इंडिया कंपनी के सत्रवी सधी के अंत और अठारवी सधी के शुरुवात के समय पर गौर करेंगे 1757 में प्लासी की युद्ध में विजय के बाद इस्ट इंडिया कंपनी भारत के शासन का एक महत्वपूर्ण दावेदार बन गया ये एक ऐसा समय था जब इस्ट इंडिया कंपनी के सिख्ये मुगल बाच्शा और स्थानिय राजाओं के नाम पर ढाले जाते थे इन सिक्कों पर फार्सी और हिंदी भाषाओं का इस्तमाल किया जाता था ऐसे सिक्के कैलकेटा और बॉंबे प्रदेश में बनाये जाते थे जहां तक मदरास प्रदेश का सवाल है यहां पर कुछ सिक्कों में मंदिर के गोपुरम जो दक्षिन भारत के मंदिरों के द्वार पर स्थेत होते हैं और भगवान विश्णू की छबी को दर्शाया गया था फार्सी के अलावा इन सिक्कों पर तेलुगू और तमेड भाषा का उप्योग भी किया जाता था ओल्टनियूज ने अपनी जाच में पाया कि भगवान राम की छबी को किसी भी इस्ट इंडिया कंपनी के सिक्के पर नहीं दर्शाया गया और हमें ऐसे कोई सिक्के के बारे में जानकरी नहीं मिली जिसकी तस्वीर सोशल मीडिया पर फेलाई जा रही है सच तो ये है कि ये सिक्का इस्ट इंडिया कंपनी द्वारा जारी नहीं किया गया है Alt News ने मोहित कपूर से इस बारे में बात की कपूर एक मुद्रा शास्त्री हैं उन्होंने हमें बताया कि ये सिक्का किसी की कल्पना का परिणाम है East India Company ने ऐसा कोई सिक्का जारी नहीं किया था उस वक्त सिक्कों को हाथ से ढाला जाता था जबकि तस्वीरों में दिख रहा सिक्का मशीन से बनाया हुआ है तो इस तरह आपने देखा कि सोशल मीडिया में किया गया दावा गलत है तस्वीरों में देख रहा सिक्का East India Company द्वारा जारी नहीं किया गया था धन्यवाद